नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 23 अगस्त 2021 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी चंद्रदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज सोमवार है, भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की आज प्रतिपदा तिथि है, जो सायंकाल चार बजकर के तीस मिनट तक है और इसके पश्चात द्वितीया है। शतभिखा नक्षत्र रात्रि सात बजकर के छब्बीस मिनट तक और इसके पश्चात पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है। अतिगंड योग कौलव करण है। बात हो गई panchang की। चंद्रमा आज कुंभ राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के पैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के छब्बीस मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज से भाद्रपद मास का आरंभ हुआ। भाद्रपद मास का ये जो पहला पक्ष है, कृष्ण पक्ष, ये 16 दिन का है। इसमें द्वादशी तिथि के वृद्धि होने के कारण ये पक्ष 15 की जगह 16 दिन का हो गया है। भाद्रपदे दधि त्यजेत, भाद्रपद मास में दही का सेवन नहीं करना चाहिए। आज दिव्य महाप्रयोग में एक ज्योतिषीय योग के बारे में आपको बताऊंगा। एक ऐसी ग्रह स्थिति जिसका जन्म कुंडली में होना इस बात की सूचना है कि जातक निसंदेह सफल तो होगा ही, प्रसिद्ध होगा और बेहद कम उम्र से, बाल्यकाल से ही, 20वें वर्ष के बाद हो रहा है ऐसा जातक सफल, इसका मतलब बाल्यकाल ही हम इसे कहेंगे। युवावस्था के प्रारंभ से ही ऐसा जातक समाज को दिशा देने वाला, नेतृत्व प्रदान करने वाला बनता है। अर्थात अच्छे संस्कार ऐसे जातक को मिले तो उच्च कोटि का श्रेष्ठ नेता होता है। अब यहां नेता का अर्थ हम केवल राजनीति वाले नेता से लगाएं तो मुझे लगता है ये ठीक नहीं होगा। नेता हर क्षेत्र में व्यक्ति जो नेतृत्व करता है वो नेता है। आज का जो ज्योतिषीय सूत्र है दिव्य महाप्रयोग में बड़ा ही श्रेष्ठ है, उसे सुनिए आप, बस आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको ग्रह स्थितियों से अवगत करा देता हूं। राहु वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं और सूर्य मंगल बुध ये तीन ग्रह युति बनाकर सिंह राशि में, शुक्र का संचरण कन्या राशि में जारी है, केतु वृश्चिक राशि में, शनिदेव मकर राशि में वक्र अवस्था में संचरण करें और देवगुरु बृहस्पति भी कुंभ राशि में वक्र अवस्था में है। चंद्रमा के साथ युति में गजकेसरी योग का निर्माण, शतभिखा नक्षत्र, ये राहु का नक्षत्र है। राहु के नक्षत्र में ये चंद्रमा गुरु के साथ युति बनाए हुए और कल के समान ही ग्रह स्थिति सूर्य मंगल और बुध सामने उनके। तो नौकरी पेशा लोगों के लिए कार्यस्थल पर आज पहला दिन उनका होगा। किस प्रकार से जाने वाला है ये दिन, ये ग्रह स्थितियां आपको किस प्रकार से प्रभावित करेंगी, आज किन मामलों में आपको सावधान रहना चाहिए, आज के दिन को श्रेष्ठ बनाने के लिए आपको कौन से वो उपाय हैं जो करना चाहिए, आज वो कौन से कार्य हैं जो आपको नहीं करना चाहिए, इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। प्रिय दर्शकों, ज्योतिष शास्त्र का एक सूत्र कहता है कि जन्म कुंडली के दसम भाव में राहु हो तो ये आप जानते हैं सभी कि दशमस्थ राहु जातक को निसंदेह देर सबेर ही सही राजनीति से अवश्य जोड़ेगा। तो ये राजनीति का सूत्र हो गया कि दसम में राहु हो। दूसरा तथ्य कहता है कि दशमेश लग्न में हो। अब इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि दसम भाव का स्वामी लग्न में या लग्न का स्वामी दसम में हो तो जातक निसंदेह अपने कर्मों से, अपने पुरुषार्थ, अपने पराक्रम, अपने श्रेष्ठ कर्मों से समाज में पूज्य मान सम्मान हासिल करता है। और आगे सूत्र कहता है कि लग्नेश भाग्य में हो। जरा ध्यान से सूत्र को सुनिएगा।
कि दसम में राहु हो, दसमेश लग्न में और लग्नेश नवम में, इस तरह की अगर ग्रह स्थिति बनी हो तो ऐसा जातक जीवन के बीसवें वर्ष के बाद ही बेहद श्रेष्ठ, सफल, समाज में पूज्य, जनता का नेतृत्व करने वाला, नेतृत्व के गुणों से युक्त बेहद श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करता है। आप इसे कह सकते हैं कि आज के इस परिवेश में राजा अथवा राजा के समतुल्य जीवन व्यतीत करता है ऐसा जातक। इस सूत्र को आप जरा ध्यान से समझिए। दशमस्थ राहु जातक को राजनीति से जोड़ता है। अब दशमस्थ जो राहु राजनीति से जोड़ता है तो उस राजनीति में हम कह नहीं सकते कि धर्म की मात्रा कितनी होगी। ये बड़ा श्रेष्ठ लाइन, ये वाली लाइन जो बड़ी श्रेष्ठ है कि राजनीति में धर्म होना चाहिए, धर्म में राजनीति नहीं होनी चाहिए। अब जरा गौर करिए कि दशमस्थ राहु जातक को राजनीतिज्ञ बनाता है, लेकिन यह तय नहीं है कि जातक जो राजनीति करने वाला है वो किस तरह की हो सकता है, कलुषित कुत्सित राजनीति वो करे। परंतु कहा नहीं, इतने से बात नहीं बन रही है। लग्नेश धर्म में हो, अर्थात जातक का व्यक्तित्व धर्म से जुड़ा हुआ हो, यानी इसका जो राजनीति करने का काम भी है, इसलिए मैंने पहले ही कहा कि हमें जरूरी नहीं कि राजनीति से जोड़ के देखना है। ऐसा जातक जनता के दिलों में राज करने वाला होगा। अब जरूरी नहीं कि हर राजनेता जनता के दिल में राज करे, लेकिन ऐसा व्यक्ति होगा क्योंकि वो धर्म से जुड़ा हुआ होगा, क्योंकि उसका व्यक्तित्व धर्म से जुड़ा है और कर्मेश उसके लग्न में है। इतनी जबरदस्त ग्रह स्थिति हो परंतु व्यक्ति अकर्मण्य हो, लग्नेश भाग्य में बैठे हैं तो भाग्य तो उसको प्राप्त है ही, वो स्वयं मेहनत करने की जगह का पुरुष हो, भाग्य के सहारे बैठ करके खाने वाला हो, तो भी वो क्या समाज का उत्थान कर सकेगा, तो भी वो समाज को क्या दे सकेगा? कुछ नहीं। तो कहा नहीं, कर्मेश लग्न में हो। क्या अद्भुत ज्योतिषीय योग है। जिस कुंडली में यह योग दिखाई पड़ जाए, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि ऐसा जातक अद्भुत बेहद श्रेष्ठ होगा। अब इस सूत्र को बहुत गहराई से और अगर समझा जाए, मान लिया जाए इस तरह की स्थिति कुछ हद तक बनी हुई है, जैसे दसम में राहु हैं, दसमेश लग्न में है, अथवा दसम में राहु हैं, लग्नेश भाग्यस्थ हैं, इतना ही मिल रहा है, एक सूत्र नहीं बैठ रहा है, तब भी ऐसा जातक बेहद श्रेष्ठ और सफल होगा। मान लिया जाए कि दसम में राहु हैं और लग्नेश पंचम में बैठे हुए हैं, लग्नेश भाग्य की जगह पंचम में बैठे हैं, तब भी ऐसा जातक बुद्धिमान। हां, यहां यह नहीं कह सकते कि ऐसा जातक जो राजनीति करेगा उस राजनीति में हर किसी का ख्याल रखा जाएगा, निसंदेह वो राजनीति मौके की होगी, क्योंकि लग्नेश ज्ञान से संबंध बनाए हुए हैं, तो ऐसा जातक पहले अपना हित देखेगा। लग्नेश जब भाग्य से संबंध बनाए हुए हैं, धर्म से संबंध बनाए हुए हैं, तो उस अवस्था में जातक हर किसी का हित पहले देखेगा। यहां परिस्थिति बदल जाएगी। तो आप इस सूत्र को समझिए, ये सूत्र का मूल तो ऐसे है, हो सकता है आपकी कुंडली में थोड़ा अलग दिखाई पड़े ये सूत्र, यानी दसम में रा, राहु और लग्नेश पंचम में, दशमेश लग्न की जगह पराक्रम में बैठे हों तब भी ऐसा जातक पुरुषार्थी होगा। हालांकि दशमेश का लग्न में होना बेहद श्रेष्ठ माना गया है। तो चूंकि ये राशिफल का कार्यक्रम है, इससे ज्यादा इस सूत्र की चर्चा यहां नहीं करूंगा। इतना तो आपने समझ ही लिया कि अगर ये योग जन्म कुंडली में बना हुआ हो तो निसंदेह ऐसा जातक सर्वपूज्य सर्वमान्य होगा। चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके लाभ में, राहु के नक्षत्र में और सप्ताह का यह पहला दिन होगा। कार्यस्थल पर दिन बहुत बढ़िया है। वैसे देखा जाए तो दिन का पूर्वार्ध और उत्तरार्ध, अगर दिन को दो भागों में बांटें तो पूर्वार्ध को आप धन कमाने के लिए ये न केन प्रकारेण कहां से धन आ जाए इसमें उपयोग करिए। जो भी महत्वपूर्ण फैसले हैं जिससे आपके जीवन, जिसके से आपके पास श्रेष्ठ धन आ सकता है, वो फैसला आपको आज लेना चाहिए। और दिन के उत्तरार्ध में आज आप कुछ धार्मिक कृत्य करिए, धार्मिक काम करिए, किसी की मदद करिए, कुछ अच्छे कार्य करिए। करियर में अगर कोई समस्या है तो समझ लीजिए उसका समाधान आपको दिन के उत्तरार्ध में मिलेगा। नौकरी के अगर इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो दिन का पूर्वार्ध बहुत बढ़िया रहने वाला है, सफलता मिलने की संभावना बहुत ज्यादा है। और बात वहीं व्यापारी वर्ग की करें तो व्यापार में उचित सफलता दिखाई पड़ रही है। जैसी आप प्रयत्न, जैसा आप मेहनत करेंगे उसी के अनुकूल आपको सफलता मिलेगी, इनकम आने वाली है। पूर्व से आ रही किसी समस्या से अगर आप जूझ रहे हैं तो समझ लीजिए उसका सही और श्रेष्ठ निदान मिलेगा। बस आज बाहर का भोजन न करिएगा, इस मामले में सावधान रहिए। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय, संबंध में मधुरता, प्रेम संबंध में गहराई। किसी पुरानी बात को लेकर के असमंजस की स्थिति है, मतभेद है, संबंध में तनाव है, उसे दूर करने का आपको प्रयत्न करना चाहिए। और किसी तीसरे की बात को मान करके प्रेम संबंध में कोई निर्णय मत लीजिए। विद्यार्थियों को आज पूरी तरह से ओवर कॉन्फिडेंट होने से बचना चाहिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कहीं कोई दिक्कत नहीं, बल्कि अगर कोई परेशानी थी तो महत्वपूर्ण सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय। आज किसी स्त्री को, वो चाहे आपकी पत्नी हो, मां हो, बहन हो, स्त्री को कुछ भी उपहार स्वरूप दीजिए। स्त्री को उपहार स्वरूप देने से आज का दिन श्रेष्ठ होगा। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश इत्यादि करते हैं तो अवश्य करिए। वृषभ के लिए अगर देखा जाए तो आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। सफलता प्रदायक, आम से कहीं ज्यादा श्रेष्ठ है दिन आपके लिए। अन्य दिनों की तुलना में आज के दिन को मैं हर प्रकार से बढ़िया कहूंगा। इनकम की स्थिति बेहद श्रेष्ठ, फायदे की स्थिति हर तरह से बनी हुई है। कोई भी कार्य आप करते हैं सोच समझ करके तो आपको फायदा होगा। नौकरी, परिवार, व्यापार, हर मामले में आज के दिन को आप श्रेष्ठ ही समझिए।
सप्ताह का पहला दिन होगा कार्यस्थल पर, सो अधिकारी वर्ग भी आज आपको सहयोग करेंगे। यहाँ भी कोई अतिरिक्त जिम्मेवारी मिलेगी और जो काम कुछ रुका हुआ काम था वो कार्य बनने वाला है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। विशेष करके धन के मामले में अगर कोई चिंता थी, विशेष करके बैंक से लोन इत्यादि के लिए आप प्रयत्नशील थे, इससे संबंधित कोई कागजी मामला उलझा हुआ था तो वो उलझन दूर होगी, या यूं समझ लीजिए कि उस दिशा में आपको सफलता मिलनी शुरू होगी। आर्थिक तंगी से जूझ रहे थे तो लाभ का मौका मिलेगा और आर्थिक तंगी से मुक्ति। किसी भी तरह का कोई गैर जिम्मेवाराना हरकत, गैर कानूनी काम आपको नहीं करना चाहिए। माता पिता और जीवन साथी, आज किसी से भी वाद विवाद मत करिए, नहीं तो आपको बाद में बहुत ज्यादा मानसिक कष्ट उठाना पड़ेगा, पछताएंगे। और विद्यार्थियों की बात करूं तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए बेहद खास है दिन। स्वास्थ्य में कोई चिंता नहीं दिखाई पड़ रही है, स्वास्थ्य हर प्रकार से आज आपका बढ़िया है, कहीं कोई टेंशन नहीं। पक्षियों को प्रातःकाल आज दाना डालिएगा, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए एक है, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। निवेश आप अवश्य करिए। और मिथुन के लिए भी देखा जाए तो आज भाग्य का साथ मिल रहा है, दिन बहुत बढ़िया है। कार्यस्थल पर भी सब कुछ बढ़िया है, बस बड़बोलेपन से बचिए, वाणी पर नियंत्रण रखिए और ओवर कॉन्फिडेंट में मत जाइए। हालांकि आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी जो कि बहुत बढ़िया है। लाभ के नजरिए से, सफलता के दृष्टिकोण से आज का दिन आपके लिए बेहद खास है, परंतु किसी भी मामले में ओवर कॉन्फिडेंट होना ठीक नहीं। पार्ट टाइम जॉब के लिए अगर प्रयत्नशील थे तो समझ लीजिए सफलता आपको मिलने वाली है। नौकरी पेशा है तो कार्यस्थल पर कोई भी काम आपको जल्दबाजी में नहीं करना होगा और आपको अपना व्यवहार जरा संतुलित बना करके रखना है, हर किसी के साथ, बड़ा हो या छोटा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापार बहुत बढ़िया चलने वाला है। जहां लाभ के योग बन रहे हैं वहीं व्यापार से संबंधित नई योजनाएं बनेंगी। कार्यस्थल पर आज अपनी वाणी पर तो नियंत्रण रखिए ही, क्रोध मत करिएगा। दाम्पत्य जीवन में सुधार है, मधुरता है, प्रेम संबंध में मजबूती, विद्यार्थियों को उचित सफलता, बस मेहनत से आप पीछे मत हटिए। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कहीं कोई चिंता नहीं दिखाई पड़ रही है, बल्कि पूर्व से कोई आ रही कोई परेशानी, जैसे पेट से संबंधित कोई परेशानी थी, राहत मिलेगी। आज आप गुड़ का दान करिए, इससे आपको लाभ मिलेगा। मंदिर में कर सकते हैं, किसी जरूरतमंद को दीजिए, थोड़ा ही दीजिए पर दीजिए। लकी अंक आपके लिए आज छह और लकी कलर ब्राउन है। निवेश भी आप करिए। कर्क की ओर चले तो आज गोचर कुंडली की स्थिति बता रही है कि आज सुस्वादु भोजन आपको प्राप्त होने वाला है। खान पान पर जरा नियंत्रण रखिएगा। आज मन के अनुकूल भोज्य पदार्थ आपको प्राप्त हो रहे हैं। दिनचर्या को जरा बदलाव के साथ, सात्विकता के साथ लेकर के चलिएगा। कोशिश यही रहे कि मद्यपान और मांसाहार से दूरी बनाइए। परिवार का साथ अच्छा मिल रहा है।
कार्यस्थल पर भी अगर देखें तो बहुत बढ़िया रहने वाला है दिन। बस आप ईमानदारी के साथ आगे बढ़िए, संयम संयम से काम लीजिए, दिन हर प्रकार से आपके लिए बढ़िया होगा। अच्छा, दिन को दो भागों में अगर बांट कर आप देखते हैं तो दिन का पूर्वार्ध कुछ चिंता लेकर के आएगा, परंतु दिन का उत्तरार्ध बहुत बढ़िया है। यहाँ एक और बात का ख्याल आपको रखना है कि वाहन इत्यादि चलाते समय जरा सावधान रहिएगा और कोई बड़ा फैसला लेने वाले हैं, कोई स्थायी फैसला करने वाले हैं, जल्दबाजी में काम मत लीजिए। जल्दबाजी में ऐसे फैसले नहीं लिए जाते। व्यापारियों के लिए मैं बहुत अच्छा कहूंगा दिन को, परंतु कोई गैर कानूनी काम मत करिए। कोई नया व्यापार शुरू करना सोच रहे हैं तो अभी रुकिए, उसके लिए दिन ठीक नहीं है। और बिना सोचे समझे बोलना, वाणी पर नियंत्रण न रखना आपको मुश्किल में डालेगा। जीवन साथी से आज आपको सहयोग मिलेगा। प्रेमियों को भी आज लाभ मिलने वाला है। प्रेम संबंध में दिन बढ़िया है, थोड़ी नोक झोंक होगी लेकिन वो आनंददायी होगी। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज मेहनत भरा है दिन। सफलता हो सकता है आपको ऐसा लगे कि मुझे कम मिल रही है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में परेशानी, जो लोग मधुमेह के रोगी हैं उन्हें परेशानी थोड़ी ज्यादा होगी। विशेषकर घर में अगर कोई आपके बुजुर्ग है और मधुमेह का रोगी है तो उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। आज माता पिता का आशीर्वाद लेकर के घर से बाहर निकलिए तो दिन बहुत बढ़िया होगा। लकी अंक आपके लिए आज सात, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश ना करें, अगर करते हैं तो बेहद सतर्क और सावधान होकर के। सिंह के लिए अगर देखें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा सप्तम में संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा की स्थिति ठीक है आपके लिए, परंतु योजनाबद्ध ढंग से काम करते हैं तब। आज जीवन साथी से तूतू मैं में मतभेद की संभावना है। उचित सहयोग प्राप्त नहीं होगा आपको आपके पार्टनर से। फलस्वरूप समय पर वक्त रहते काम पूर्ण होता दिखाई नहीं पड़ रहा है। पैसों के मामले में चिंता रहेगी, परंतु धन से संबंधित कोई कदम उठाने वाले हैं, धन को लेकर के कोई कदम उठाने वाले हैं तो जांच लें। हालांकि भाग्य का साथ मिलेगा, परंतु सोच समझ करके जांच करके काम करेंगे तो किसी मुसीबत में नहीं पड़ेंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन मैं ठीक कहूंगा, कार्यस्थल पर काम थोड़ा ज्यादा होगा। और व्यापारियों को आज किसी पार्टनर के भरोसे अब जो भी करना है अपने भरोसे करिए तो दिन बढ़िया है। उत्तरार्ध में अगर देखा जाए तो आज लाभ की भी स्थिति है व्यापार से संबंधित, और पूर्व से पूर्व में कोई लिया हुआ ऋण इत्यादि जिससे आप बाहर निकलने का प्रयत्न कर रहे थे तो समझ लीजिए उसका मार्ग आपको मिलने वाला है। बस एक मूल मंत्र याद रखिए, आज नकारात्मक ऊर्जा को अपने आप से जितना हो सके दूर रखिए। नकारात्मक बातें, नकारात्मक ऊर्जा, यानी जो ऐसे लोग होते हैं जो केवल नकारात्मक बातें करते हैं, ऐसे लोगों से दूरी बनाइए। जीवन साथी से मतभेद की संभावना है, इस मामले में पहले ही सावधानी रखिए। प्रेमियों के लिए ठीक है दिन और विद्यार्थियों के लिए सामान्य, बहुत अच्छा नहीं है। मन आज पढ़ाई के अलावा बाकी जगहों में लगेगा। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में सिरदर्द की शिकायत दिखाई पड़ रही है। आज हनुमान चालीसा का पाठ प्रातःकाल ही तीन बार कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज पिंक है।
निवेश ना करें। कन्या की बात करें तो ग्रह स्थिति आपके लिए गोचर कुंडली में षष्ठ में कोई बड़ा निर्णय आपको नहीं लेना चाहिए, या लेना जरूरी समझते हैं तो पहले शांति से विचार करिए। बहुत जरूरी है कोई निर्णय लेना तो किसी अपने शुभचिंतक, मित्र इत्यादि से खुलकर के बातचीत करिए, उनकी राय को भी मानिए और तभी कोई बड़ा निर्णय लीजिए। किसी समस्या से जूझ रहे थे तो मुक्ति मिलेगी, लेकिन किसी जानकार की राय लेने से। सोचे हुए काम आज पूर्ण होंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए मैं बढ़िया कहूंगा दिन को। दिन बढ़िया तो है, लेकिन अतिरिक्त जिम्मेवारी मिलेगी जिसका आपके ऊपर बोझ रहेगा। आज स्वास्थ्य का ख्याल रखते हुए काम भी करना होगा और नई नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं तो आज का ये प्रयास आपको सफलता देने वाला है। व्यापारियों के लिए भी ठीक रखा देख रहा हूं मैं दिन को, व्यापार में सफलता मिलेगी। हालांकि कोई गलत कार्य, कोई गैर कानूनी काम और व्यापार को लेकर के यात्रा आपके लिए लाभप्रद नहीं है। जल्दबाजी में किसी भी तरह का फैसला आज नहीं लेना चाहिए व्यापारियों को, नहीं नुकसान होगा। और जीवन साथी के स्वास्थ्य का पूरी तरह से आप ख्याल रखिए, स्वास्थ्य में परेशानी दिखाई पड़ रही है। प्रेमी का आज मिजाज बिल्कुल अनुकूल आपके है, प्रेमियों के लिए बढ़िया है दिन। और विद्यार्थियों के लिए भी आज के समय को मैं श्रेष्ठ कहूंगा, सहयोग आपको मिलेगा, सुशिक्षा में आपको सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जीवन साथी के स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। आज मंदिर में दही का जाकर के दान करिए, फायदा मिलेगा। इससे लकी अंक सात लगी, कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश आप ना करें। और तुला की बात करें तो थोड़ी चिंता रहेगी। ये चिंता विद्यार्थियों को शिक्षा की ओर से, घर में आपके छोटे बच्चे हैं तुला राशि के तो संतान की ओर से आपको चिंता रहेगी। प्रेमियों को प्रेम के क्षेत्र में चिंता रहने वाली है, तो चिंता रहेगी। भाग्य का वो संपूर्ण साथ मिलता दिखाई नहीं पड़ रहा है। भाग्य को लेकर के थोड़ी चिंता रहेगी। कार्यक्षेत्र में आपकी महत्वाकांक्षा पूर्ण होने में बाधा दिखाई पड़ रही है। आपको हर संभव कोशिश करने के बावजूद वो हासिल नहीं हो सकेगा जिसकी आपको अपेक्षा है, जिसके आप हकदार हैं। फिर भी कहीं भी रहिए, इस बात का ख्याल रखिए। कार्यस्थल पर आज वातावरण जैसे भी हो शांत बना करके रखना है, वाणी का पर नियंत्रण रखना है, क्रोध करने से बचना है। जो साथ के लोग हैं, आपका काम भले ना हो लेकिन जरूरत पड़ने पर लोगों का सहयोग करिए, क्रोध से बचिए। व्यापारियों की बात करूं तो सामान्य रहने वाला है दिन। समझदारी इसी में है कि आप निवेश ना करें और अधिक कमाने के चक्कर में आज कोई गलत कार्य मत करिएगा, नहीं मुश्किल में पड़ेंगे। जरूरत से ज्यादा बोलने से बचना होगा अगर आप तुला राशि के हैं। प्रेमियों के लिए भी दिन ठीक नहीं दिखाई पड़ रहा है। दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थियों को उचित सफलता नहीं मिलेगी। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में पेट से संबंधित परेशानी, एसिडिटी, पेट में जलन की शिकायत आज आपको रहने वाली है। खान पान का ध्यान रखिए और किसी जरूरतमंद गरीब को फल का दान करिए। लकी अंक आपके लिए आज पांच है और लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू। निवेश आप ना करें। वृश्चिक को भी चिंता सताएगी। आज आप लोगों को उस तरह से प्रभावित नहीं कर सकेंगे जो आपकी क्षमता है।
हर मामले में आज आपको विचार करना पड़ेगा और विचार के बावजूद वो सफलता नहीं मिलेगी जो आपको मिलनी चाहिए। हालांकि एक बात आपको बता दूं, एक अच्छी सूचना है कि परिवार का साथ आपको प्राप्त होगा। कार्यस्थल पर जरूरत से ज्यादा अपने मन की और अपने हित की बात कहने में मत लगिए, नहीं तो लोग आपके जो पक्ष में हैं वो विपक्ष में हो जाएंगे। औरों के हित की कहिए, आपके हित की बात भी उठ जाएगी। व्यापारियों को व्यापार से संबंधित अगर कोई कानूनी मसला है तो उससे संबंधित बातचीत करनी चाहिए, अपने वकील से मिलिए या उससे संबंधित कदम आगे बढ़ाने के लिए बढ़िया है दिन। व्यापार में जीवन साथी की सलाह अथवा पार्टनर की सलाह आपको फायदा देने वाली है। और बाहर की समस्या को घर पे मत लाइए और घर की समस्या को बाहर न ले जाइए, यानी कार्यस्थल की समस्या को अपने जीवन में शामिल मत करिए, घर के जीवन में, पारिवारिक जीवन में शामिल मत करिए और पारिवारिक जीवन की समस्या को कार्यस्थल के जीवन में। अगर इन दोनों में आपने सामंजस्य बिठा लिया तो शांति के साथ दिन निकल जाएगा। जीवन साथी से जरा व्यवहार विनम्रतापूर्ण रखिए। लव लाइफ में आज उतार चढ़ाव रहने वाला है और विद्यार्थियों का मन आज पढ़ाई में नहीं लगेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में आज आपके परेशानी है, कफजन्य रोगों की शिकायत, सिर दर्द की शिकायत, फीवर, बुखार की शिकायत आपको हो सकती है। सो जरा स्वास्थ्य को लेकर के सावधान रहिए, लापरवाही महंगी पड़ेगी। आज प्रातःकाल ही केसर का तिलक अपने माथे पर लगाइए, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है, निवेश आप ना करें। धनु के लिए देखा जाए तो पराक्रम की स्थिति बहुत मजबूत है, ग्रह स्थिति। जो भी आप काम करते हैं, जितना भी मेहनत करते हैं, उसका पूरा पूरा फल मिलने वाला है। कोई पुरानी समस्या इत्यादि थी तो समझ लीजिए वो खत्म होने वाला है, उसका भी आपको फायदा मिलेगा। सोचा हुआ काम पूरा होता दिखाई पड़ रहा है। नई नौकरी या नौकरी में प्रमोशन के लिए प्रयत्नशील हैं तो ये काम आपका शीघ्र बनने जा रहा है, यूं समझ लीजिए ऑफर आपको मिलेगा। व्यापारियों के लिए दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। जायदाद से संबंधित अगर कोई समस्या थी, जमीन जायदाद से संबंधित, पैतृक संपत्ति से संबंधित, उसका समाधान मिलने वाला है। आज मूल मंत्र के रूप में एक बात याद रखिए, बिना सोचे समझे बात इधर से उधर करने से आपको बचना चाहिए, या यूं समझिए कि अपनी कोई गुप्त बात किसी से शेयर मत करिए। प्रेम संबंध आज तनावपूर्ण रहेगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन बेहद सुखद। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा, सफलता प्रदायक है दिन। स्वास्थ्य भी ठीक ठाक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। आज शिव मंदिर में शिवजी पर जाकर के थोड़ा सा भस्म अर्पित करिए, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज तीन है, लकी कलर आपके लिए आज हरा। निवेश आप करें। और मकर की बात करें तो आप सतर्क, सावधान, नियंत्रित जीवन, अनियंत्रित जीवन आपको मुश्किल में डालेगा। आज का काम आज ही करना है, कल पर नहीं टालना, परंतु परिस्थितियों को अपने पक्ष में करते हुए ईमानदारी के साथ किसी का फायदा उठा लेना, किसी को धोखा दे देना, इस तरह के विचार अगर मन में रख करके काम करेंगे तो आपको केवल नुकसान होगा। कार्यस्थल पर भी आपको विनम्रतापूर्ण और सहयोगपूर्ण व्यवहार ही करना होगा, इसी से आपको फायदा मिलेगा। उच्चाधिकारी तभी आपसे प्रभावित होंगे। वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। बिना विचारे, बिना सोचे जरूरत से ज्यादा बोलना आपको मुश्किल में डालेगा। और व्यापारियों की बात करूं तो नई योजना जो आपके दिमाग में चल रही है उस पर आप कदम आगे बढ़ाइए, काम करिए, लाभ होगा। बिना सोचे समझे बोलना आज आपको बहुत मुश्किल में डालने वाला है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राहु के नक्षत्र में है, सावधान रहिएगा, नहीं विवाद होगा। ये हर मामले में, चाहे जीवन साथी से बात कर रहे हैं, माता पिता, कार्यस्थल पर, कहीं भी सावधान रहिए। धन की चिंता अगर है तो सहयोग मिल जाएगा, पैसे के कारण आपका कोई काम नहीं रुकने वाला है। इस मामले में दिन बढ़िया है। यूं मैं कहूं आपको कि करियर में आगे बढ़ेंगे आप, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है, परंतु जितना हो सके विनम्र रहिए, समझौता करने के लिए तैयार रहिए, झुकने के लिए तैयार रहिए। विद्यार्थियों के लिए सामान्य है दिन और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है, विशेष करके कहीं चोट इत्यादि लग गई थी, दर्द की शिकायत होने वाली है। आज पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ करिए, शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ कर अवश्य प्रातःकाल ही कर लीजिएगा। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। निवेश जानकार की राय से ही करिएगा। और कुंभ की बात करें तो चंद्रमा का आपकी राशि पर होना, गुरु के साथ युति बनाए हुए राहु के नक्षत्र में सकारात्मक विचारधारा के साथ जैसे जैसे कदम आप आगे बढ़ाएंगे वैसे वैसे एक एक करके सफलता आपके करीब आएगी। जो भी समस्याएं, परेशानियां आपके जीवन काल में चल रही थी, यूं समझ लीजिए रास्ते साफ होते चले जाएंगे और सफलता आपकी तय है। नौकरी को लेकर के, करियर को लेकर के जो भी चिंता थी, बस सकारात्मक विचारधारा बना करके कदम आगे बढ़ाइए, आपको सफलता मिलेगी। नई नौकरी के लिए प्रयत्नशील थे, आपका काम बनता दिखाई पड़ रहा है। व्यवसायियों के लिए भी देखा जाए तो व्यवसाय में लाभ है, अचानक कहीं रुका हुआ कोई पैसा था वो मिलता दिखाई पड़ रहा है। दिन का पूर्वार्ध और उत्तरार्ध मैं दोनों को व्यापारिक दृष्टिकोण से आर्थिक लाभ कराने वाला कहूंगा। किसी भी मामले में जल्दबाजी या उतावलापन ठीक नहीं है। अपने जीवन साथी को जरा समय दीजिए। पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो पार्टनर को जरा समय दीजिए, पार्टनर को समझिए, पार्टनर को समझाइए। पार्टनरशिप के मध्य जो भी गलतफहमी उत्पन्न हो गई उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। और विद्यार्थियों की बात करूं तो सामान्यतः ठीक है समय। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो आज आपको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। खान पान पर नियंत्रण, पेट से संबंधित परेशानी, सिरदर्द की शिकायत होगी। आज किसी जरूरतमंद को भोजन कराइए, इससे फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए आज आठ है, लकी कलर आपके लिए आज नारंगी। निवेश आप करें। और मीन को जरा सतर्क और सावधान रहना चाहिए। कोई भी ऐसा कार्य जिसे आप मानते हैं, जिसे आप जानते हैं कि यह गलत है, गैर कानूनी है, ऐसे कार्य से दूरी बना करके रखिए या रहिए, नहीं तो आप किसी बड़ी मुसीबत में पड़ेंगे, किसी समस्या में फंस जाएंगे।
कार्यस्थल पर आपको अपनी प्रतिभा को दिखाने का भरपूर अवसर मिलेगा, लेकिन दिखावे से बचिए। आप अपनी प्रतिभा दिखाइए, आप अपना काम करिए, परंतु दिखावा मत करिए, किसी को नीचा मत दिखाइए। जो भी मौका मिल रहा है उसका लाभ उठाइए। जरूरी नहीं है कोई बड़ी सफलता मिले, छोटी-छोटी सफलताओं को जोड़कर एक बड़ी सफलता बनाई जा सकती है। आप छोटी छोटे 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 मामलों में ही अपने आप को सफल करने का प्रयत्न करिए। कार्यस्थल पर आज सप्ताह का पहला दिन होगा, दिन को बेहतर बनाने का प्रयत्न करना चाहिए। भाग्य का साथ नहीं मिल पाएगा, जो करना है अपने भुजबल से। व्यापारियों की बात करूं तो आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी दिखाई नहीं पड़ रही है। जरा सी लापरवाही आपको व्यापार में बड़ा नुकसान देने वाली है। शेयर मार्केट में निवेश मत करिए, यात्रा मत करिए, यात्रा लाभप्रद नहीं है। किसी को उधार आज मत दीजिएगा और किसी भी तरह का उधार आपको मुश्किल में डालेगा। प्रेमियों के लिए सामान्य है दिन, जीवन साथी से जरूर सहयोग मिलेगा, प्रेम मिलेगा। और विद्यार्थियों को मेहनत के अनुकूल सफलता परिणाम प्राप्त नहीं होगा, आज का दिन व्यर्थ ही जाएगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो कोई पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है, विशेष करके पेट के नीचे के हिस्सों में आज थोड़ी परेशानी रह रही है। गुड़ का दान करना आपके लिए फायदेमंद होगा, सो प्रातःकाल ही आज गुड़ का दान करिए। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज मैरून है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।